दोस्तो अगर आपके Gmail अकाउंट में एक से ज़्यादा Gmail ID है और आप उसको remove करना चाहते हैं तो आज के वीडियो में हम आपको step by step बताएंगे कि कैसे आप अपने mobile से Gmail ID को remove कर सकते हैं तो चली फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजेगा इसके लिए फ्रेंट्स मैं अपने mobile के home screen पे आ जाता हूं प्रेंट्स सबसे पहले आपको अपने Gmail एप को open कर लेना है Gmail लेप को open करने के बाद प्रेंट्स आपको अपने profile pic पे क्लिक करना है profile pic पे क्लिक करने के बाद प्रेंट्स आपको यहाँ पे निश्ची की तरफ एक option दिखेगा manage accounts on this device तापको इस manage account on this device पे क्लिक करना है माइन आकाउंट इस डिवाइस पे क्लिक करने के बाद प्रेंट आपके माल walls जितने भी Gmail ID होगा वो यहाँ पे आ जाएगा इस तरह से प्रेंट आप जिस भी Email ID को रिमूँब करना चाहते हैं उस Email ID को आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो चलिए प्रेंट मैं यहां से email id को click कर लेता हूँ click करने के बात देखे प्रेंट यहां पर आगया remove account का option तो प्रेंट इस remove account वाले option पर click करके आप अपने email id को यहां से remove कर सकते हैं remove करने का मतलब प्रेंट आपका email id डिलीट होना नहीं होता है यहां से केवल आपके मुवाइल से यह रिमूब हो जाएगा और बात में चाहे तो आप इसे फिर से लॉग इन कर सकते हैं तो चलिए प्रेंट मैं यहां से रिमूब अकॉंट वाले आप्शन पे क्लिक कर देता हूं remove account वाले option पर click करने के बाद देखे यहां पर clearly लिखावा है remove account removing this account will delete all of its message, contacts and other data from the phone इस phone से जो है आपका data उटा जितना भी इस email id का है वो सारा कुछ यहां से delete हो जाएगा प्रेंट समझ जाएए आपका email id delete नहीं हो रहा है के बल इस phone से जो भी data email का वो सारा यहां पर delete हो जाएगा तो चलिए मैं यहां से remove account पर click कर देता हूँ remove account पर click करते ही देखे प्रेंट मेरे में 3 email id था और यहां पर एक account जो है यहां से remove हो चुका है अब 2 ही बचा है तो इस तरह से आप अपने email id को remove कर सकते हैं